हेलो स्टूडेंट्स, welcome. आज हम अपना लेक्चर नंबर 24 स्टार्ट करेंगे और आज का हमारा टॉपिक रहेगा Understanding Existence as Co-Existence. तो इस लेक्चर के अंदर हम Existence को समझेंगे, यूनिट को समझेंगे और Co-Existence को समझेंगे। तो चलिए हम अपना लेक्चर शुरू कर लेते हैं। अ, पहले इसमें हम समझते हैं what is Existence. ठीक है, तो all the units together constitute nature. सबसे पहले हम देख लेते हैं यूनिट्स। यूनिट्स हालांकि आगे आएगा, तो मैं आपको बता देता हूं कि जितनी भी चीजें हम अपने आसपास देखते हैं, चाहे वो प्लांट्स हों, एनिमल्स हों, है ना, डिफरेंट, आपके material order हो, जितनी भी चीजें हैं वो सब मिलके क्या बनाती हैं, वो नेचर बनाती हैं। और इन सब डिफरेंट डिफरेंट चीजों को क्या बोला गया है, यूनिट्स बोला गया है। ठीक है, all the units of nature exist in space, which is an important reality to understand. सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि नेचर के अंदर जितनी भी यूनिट्स हैं वो सब स्पेस में एग्जिस्ट करती हैं। ठीक है, तो अभी हम स्पेस को भी समझेंगे कि स्पेस क्या होता है, और ये एक इंपॉर्टेंट रियलिटी है जिसको हमें क्या करना चाहिए, समझना चाहिए। तो Existence क्या हो गया? Existence का मतलब हो गया existence is nothing but the nature in space. Space के अंदर जो नेचर प्रेजेंट है उसको हम क्या बोल रहे हैं, उसको Existence बोल रहे हैं। तो इसको हम ऐसे भी डिफाइन कर सकते हैं, existence is equal to exist plus essence. ठीक है, तो इसका मतलब हो गया what ever exist, जो भी एग्जिस्ट कर रहा है वो किसमें है, वो हार्मोनी में है। तो Existence का सिंपल मीनिंग हो गया कि नेचर के अंदर जितनी भी यूनिट्स हैं वो स्पेस के अंदर प्रेजेंट है और वो सब यूनिट्स क्या हैं, वो हार्मोनी में काम कर रही हैं, हार्मोनी में वर्क कर रही हैं। ठीक है, now unit को समझ लेते हैं कि यूनिट क्या होता है। तो इसको हिंदी में बोला गया है यहाँ पे इकाई। तो unit is defined as something that is limited in size. तो यूनिट एक ऐसी चीज को कहा गया है, समथिंग को कहा गया है जिसका साइज जो है लिमिटेड है, जिसका साइज लिमिटेड है, जिसको हम काउंट कर सकते हैं। तो ऐसी किसी भी चीज को यूनिट बोला गया है। Like a small blade of human hair to the biggest planet we know of, they are all limited in size, that is bounded in six side sides. तो जैसे हमारा एक ह्यूमन हेयर हो गया, वो अपने आप में एक यूनिट है। एक बड़ा प्लेनेट हो गया, चाहे वो अर्थ है, मार्स है, वीनस है, है ना, वो अपने आप में एक यूनिट हो गया। डिफरेंट एनिमल्स जो हम देख पा रहे हैं वो अलग-अलग एनिमल्स जो हैं वो डिफरेंट यूनिट्स हैं। प्लांट्स जो हैं वो अलग-अलग यूनिट्स हैं। ठीक, तो कोई भी ऐसी चीज जो लिमिटेड है और जो छह तरफ से बाउंडेड है, बाउंडेड ऑन सिक्स साइड्स। छह साइड्स होती है ना, जैसे आप लोग क्यूब पढ़ते हैं तो क्यूब में सिक्स फेजेस होते हैं, है ना, एक तो आपके चारों तरफ हो गए और एक ऊपर और एक नीचे, तो ऐसे सिक्स साइड्स हो गई। तो कोई भी ऐसी चीज जो सिक्स साइड से बाउंडेड है, लिमिटेड है, उसको यूनिट बोला गया है। So all the things we have been studying so far, the human beings, animals, lumps of matter as well as various atoms and molecules are all units. ठीक है, तो ह्यूमन बींग्स हो गए, एनिमल्स हो गए, प्लांट्स हो गए, कोई भी मैटर हो गया, फिर डिफरेंट एटम्स हो गए, मॉलिक्यूल्स हो गए, ये सब अपने आप में क्या है, ये यूनिट्स हैं। We can recognise them as such, they are countable. तो जो यूनिट हमें जैसी दिखाई दे रही है उसको हमें वैसा ही पहचानना है। और ये बेसिकली क्या होता है, ये मैंने अभी आपको बताया, दे आर काउंटेबल, इनको इजीली हम क्या कर सकते हैं, काउंट कर सकते हैं। ठीक, फिर एक और रियलिटी है, वो रियलिटी है स्पेस। स्पेस को यहाँ पे बोला गया है शून्य। ठीक है, तो we normally don't pay attention to this reality because it's not a unit. तो स्पेस की तरफ जनरली हम लोग ध्यान नहीं देते हैं, वो इसलिए ध्यान नहीं देते हैं क्योंकि स्पेस एक तो हमें दिखाई नहीं देता है और दूसरा ये यूनिट नहीं है। अगर यूनिट होता तो हमें एक तो दिखाई देता है ना। वी कांट टच इट, इसको हम देख नहीं सकते, इसको हम छू नहीं सकते, इसको स्मेल नहीं कर सकते। We just normally see through it, लेकिन हम स्पेस के आर पार देख सकते हैं। सी थ्रू का मतलब क्या है, आर पार देख पाना, है ना। जैसे आप अपने एक फ्रेंड से बात कर रहे हैं, है ना, तो आपके और फ्रेंड के बीच में डिस्टेंस है, उस डिस्टेंस में क्या है, उस डिस्टेंस में स्पेस है, उस स्पेस के आर पार आप अपने फ्रेंड को देख पा रहे हैं, है ना। तो इसका मतलब ये नहीं है कि जिस चीज को हम देख नहीं पा रहे वो एग्जिस्ट नहीं करता, ऐसा नहीं है। It doesn't mean space does not exist, space exist everywhere. तो स्पेस कहाँ पे है, स्पेस सब जगह है। तो हमने यहाँ पे एक यूनिट को देखा, यूनिट लिमिटेड होते हैं, काउंटेबल होते हैं और सिक्स साइड से क्या होते हैं, वो बाउंड होते हैं। और स्पेस क्या होता है, एक ऐसी चीज जो सब जगह प्रेजेंट है लेकिन हमें दिखाई नहीं देता, उसको हम टच नहीं कर सकते, उसको हम स्मेल नहीं कर सकते। ठीक है, आगे देख लेते हैं coexistence of units in space. तो coexistence is a state in which two or more groups are living together while respecting their differences. अब Co-Existence का मीनिंग देख लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि व्हाट इज Co-Existence, है ना। तो स्पेस के अंदर क्या है, डिफरेंट यूनिट्स हैं और वो डिफरेंट यूनिट्स जो है Co-Existence में रहती हैं। Co-Existence का मतलब है एक तरीके से साथ साथ रहना, लेकिन कैसे साथ साथ रहेंगे?
Co-existence is a state in which two or more groups are living together. दो यूनिट हैं, दो से ज्यादा यूनिट हैं या ग्रुप्स हैं यूनिट्स के, वो एक साथ रह रहे हैं while respecting their differences and resolving their conflicts non violently. ठीक है, लेकिन वो जो दोनों ग्रुप हैं या तीनों ग्रुप हैं जो साथ साथ रह रहे हैं, वो एक दूसरे में क्या डिफरेंसेस हैं उनको पहचान पा रहे हैं, और उनके बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, जो थोड़ा बहुत विरोध है, उसको नॉन वायलेंटली क्या कर पा रहे हैं, रिजॉल्व कर पा रहे हैं, तो इसी को Co-Existence बोला है। अब जैसे फॉर एग्जांपल आप हो और आपका कोई फ्रेंड है, है ना, आप लोग साथ साथ रह रहे हो, आपको अपने फ्रेंड की कमियां पता है और आपके फ्रेंड को आपकी कमियां पता है, लेकिन दोनों एक दूसरे की कमियों को रिस्पेक्ट करते हुए आपके बीच में थोड़ा बहुत भी जो विरोधाभास है उसको नॉन वायलेंटली सुलझाते हुए आप एक दूसरे के साथ अपने रिलेशनशिप को पहचान रहे हैं, उसका निर्वाह कर रहे हैं, इसी को Co-Existence बोला गया है। ठीक है, तो इसको हम कई तरीके से सम, समझ सकते हैं। For example to exist together, है ना, टाइम की बात करें या स्पेस की बात करें, अगर साथ साथ रह रहे हैं, और to exist in mutual tolerance, तो इसको Co-Existence बोला गया है। दूसरा है to learn to recognise and live with difference. जैसे मैंने अभी एग्जांपल दिया कि किसी पर्सन के साथ आपका और आपके बीच में डिफरेंस है, लेकिन उन डिफरेंसेस को समझते हुए आप अपने रिलेशनशिप को पहचान रहे हैं और साथ में रह रहे हैं, ये Co-Existence है। फिर और क्या है, to have a relationship between persons और groups in which none of the parties is trying to destroy the other. अब बहुत सारे पर्सन एक साथ रह रहे हैं या बहुत सारे ग्रुप्स एक साथ रह रहे हैं, लेकिन वो सबको साथ में लेके चल रहे हैं, वो किसी को डिस्ट्रॉय करने का काम नहीं कर रहे, तो ऐसी कंडीशन को Co-Existence बोला गया है। और फोर्थ है to exist together in time और place and to exist in mutual tolerance. अच्छा, ये रिपीट हो गया है, फर्स्ट वाला ही है, ठीक है। तो Co-Existence का मतलब है साथ साथ रहना। तो अब हम बात कर रहे हैं कि यूनिट्स जो है वो स्पेस में किस तरीके से रहती हैं, ठीक है। तो there are different units in space, between every two units there is a space. तो स्पेस के अंदर, शून्य के अंदर बहुत सारी यूनिट्स हैं, और दो यूनिट्स की बात करें तो उनके बीच में भी क्या है, उनके बीच में भी स्पेस है। जैसे अभी आप फॉर एग्जांपल आप बुक पढ़ रहे हैं, है ना, तो बुक और आपके बीच में स्पेस है। The same holds true for every other unit, be it material और प्लांट और एनिमल और सम ह्यूमन बीइंग। आप किसी प्लांट को देख रहे हैं तो प्लांट और आपके बीच में स्पेस है। आप किसी दोस्त से बात कर रहे हैं तो आपके और आपके दो आ, के दोस्त के बीच में क्या स्पेस है।
तो जितनी भी यूनिट्स हैं वो सारी की सारी स्पेस के अंदर एग्जिस्ट करती हैं। जितनी भी इकाइयां हैं वो शून्य के अंदर रहती हैं, शून्य के अंदर Submerged हैं। There are two kinds of reality in existence. अब Existence के अंदर दो रियलिटी हैं, क्या क्या है? एक स्पेस है, एक और यूनिट्स है। तो Existence क्या बन गया? Existence का मतलब होता है स्पेस प्लस यूनिट्स, ठीक। तो यूनिट्स अगर स्पेस के अंदर हैं तो इन दोनों को मिला के हम बोलते हैं existence. Now each unit exist in space, they are submerged in space. Since nature consists of the four orders, we can say existence is equal to nature submerged in space. अब देखिए, अभी मैंने आपको बताया कि सारी यूनिट्स जो हैं वो स्पेस के अंदर एग्जिस्ट करती हैं या वो स्पेस के अंदर Submerged हैं, ठीक है। तो नेचर क्या है? नेचर चार ऑर्डर जो हमने लास्ट लेक्चर में पढ़े थे, है ना, आ, आपका material order, plant order, animal order और human order, इन चारों से मिला के हमारा नेचर बन रहा है। और नेचर क्या है? नेचर है डिफरेंट यूनिट्स। तो Existence को हम बोल सकते हैं existence is equal to nature submerged in space और फोर ऑर्डर Submerged in space, ठीक है। ये हमारा Existence हो गया। अब इसकी थोड़ी प्रॉपर्टीज देख लेते हैं इस टेबल के थ्रू या इस फ्लो डायग्राम के थ्रू। अब ये जो हमारा Existence है इसमें दो चीजें आती हैं, यूनिट जिसको इकाई बोला गया है और स्पेस जिसको शून्य बोला गया है। तो ये सारी की सारी जो यूनिट्स हैं ये Submerged हैं स्पेस के अंदर, ठीक है। तो स्पेस के अंदर डिफरेंट यूनिट्स प्रेजेंट हैं और दोनों को मिला के Existence बोला गया है। अब जितनी भी यूनिट्स हैं वो लिमिटेड हैं, है ना, लेकिन स्पेस हमारा क्या है? अनलिमिटेड है, ऑल परवेडिंग। ऑल परवेडिंग का मतलब है बेसिकली इसका जो विस्तार है वो बहुत ज्यादा है। फिर यूनिट्स जो होती हैं वो एक्टिव रहती हैं, कोई भी यूनिट देख लीजिए उसमें कोई ना कोई एक्टिविटी होती रहती है, लेकिन स्पेस के अंदर कोई एक्टिविटी नहीं होती, ठीक है। अब क्योंकि यूनिट के अंदर एक्टिविटी होती रहती है, ये एक्टिव रहती है, तो इसलिए ये एनर्जाइज्ड होती हैं। लेकिन स्पेस के अंदर कोई एक्टिविटी नहीं होती, तो इसका मतलब ये नहीं है कि एनर्जी नहीं है, एनर्जी तो है, लेकिन क्या है, एनर्जी जो है वो इक्विलिब्रियम में है, वो कांस्टेंट एनर्जी है, ठीक है। अब जितनी भी यूनिट्स होंगी, each unit recognizes and fulfill its relation with other unit. कोई भी एक स्मॉलर यूनिट होगी या कोई भी यूनिट होगी, वो अपने आसपास की यूनिट से अपने रिलेशनशिप को पहचानेगी और उसका निर्वाह करेगी। लेकिन जो स्पेस होता है वो क्या होता है, वो रिफ्लेक्टिंग होता है और ट्रांसपेरेंट होता है, ठीक है।
जितनी भी यूनिट्स होती हैं ये सेल्फ ऑर्गेनाइज्ड होती हैं, है ना, और जो स्पेस होता है उसमें सेल्फ ऑर्गेनाइजेशन हमेशा ही क्या रहता है, अवेलेबल रहता है। ठीक है, तो इसी को अभी हम आगे क्या करेंगे, इसी को डिटेल में स्टडी करेंगे। तो all nature is submerged in space, space is not a unit but it exist as a reality. तो पहला हम पढ़ लेते हैं लिमिटेड और अनलिमिटेड। अब देखिए नेचर के अंदर फोर ऑर्डर्स हैं जो हमने लास्ट लेक्चर में पढ़े। There are units in each other, each unit is limited in size. हर एक यूनिट जो है वो लिमिटेड साइज में है, चाहे वो स्मॉल एटम हो, है ना, या बिग गैलेक्सीज हो। तो सारी की सारी जो यूनिट्स हैं बेसिकली वो क्या है, उनको हम काउंट कर सकते हैं और उनको हम क्या कर सकते हैं, आ, उनका साइज जो होता है वो लिमिटेड होता है। Each and every unit is finite and limited in size, be it the smallest particle और the biggest galaxies. Space on the other hand is unlimited. लेकिन स्पेस या शून्य की बात करते हैं तो वो अनलिमिटेड है। स्पेस हैज नो साइज, कोई साइज नहीं होता, है ना। इट इज नॉट बाउंडेड, वो किसी चीज से बाउंडेड नहीं है। जैसे यूनिट जो है वो सिक्स साइड से बाउंडेड है, लेकिन स्पेस बाउंडेड नहीं है। So there is no beginning और end to space as there is to units. जैसे यूनिट का अगर हम कि, किसी भी यूनिट को देखें, एक प्लांट को देखें, तो वो कहीं से शुरू हो रहा, हो रहा होगा और कहीं पे खत्म हो रहा होगा, लेकिन स्पेस जो है हमें पता ही नहीं चलेगा कहाँ से शुरू हो रहा है कहाँ खत्म हो रहा है। तो for example, when you take a book, you know that it starts and finishes. We say the book is limited in size. When we take space, there is no such thing. There is space behind us, inside us, between us and the book, between the book and the earth, in the book, in every page of it. अब देखिए इसको समझिए, there is space behind us, हमारे पीछे स्पेस है, हमारे आगे स्पेस है, हमारे ऊपर स्पेस है, हमारे नीचे स्पेस है, सब जगह स्पेस है। हमारे अंदर स्पेस है, inside us, between us and the book, और बुक के अंदर भी स्पेस है। बुक के अंदर कैसे स्पेस है? अगर एक पेज है तो दो पेज के बीच में गैप होगा, स्पेस होगा। एक पेज को बात करें तो उसमें जब हम उसको बहुत डिटेल में, बारीकी में उसको स्ट्रक्चर को स्टडी करते चले जाएंगे तो एटम तक पहुंचेंगे, तो दो एटम के बीच में स्पेस होगा। ठीक है, अब बुक जो है अर्थ के ऊपर रखी है तो बुक और अर्थ के बीच में स्पेस है, बुक के हर एक पेज में स्पेस है, है ना। Inside the page and beyond the earth all the way till we can imagine. तो जहां तक हम इमेजिन कर सकते हैं उसके बियॉन्ड भी स्पेस, ठीक है। तो स्पेस कहाँ होगा? स्पेस सब जगह मिलेगा।
हमारे अंदर, हमारे बाहर, हमारे चारों तरफ, हमारे आसपास, हर एक यूनिट में। लेकिन जो स्पेस है, space pervades, it is all pervading. Units on the other hand are not all pervading. This is how we recognize them as units. तो स्पेस जो है, स्पेस का विस्तार बहुत ज्यादा है, लेकिन यूनिट लिमिटेड होती है। नाउ एक्टिविटी और नो एक्टिविटी की बात कर लेते हैं। तो each unit is dynamic and active. हर एक यूनिट जो होती है, हर एक इकाई जो होती है, वो एक्टिव रहती है हमेशा। अब उसमें चाहे वो फिजिकल एक्टिविटी हो, फिजिको केमिकल एक्टिविटी हो या सेंटिएंट एक्टिविटी हो। सेंटिएंट एक्टिविटी का मतलब है जैसे हमारे ह्यूमन बीइंग के अंदर इच्छा, विचार, आशा जो एक्टिविटीज होती हैं, चलती रहती हैं, उसकी बात की गई है। ईच यूनिट और entity of all the four order is active. For example, we can ourselves see that thinking is an activity we do and so is desiring. तो जैसे हम एक यूनिट हैं और हमारे अंदर जो एक्टिविटी हो रही है वो क्या हो रही है, हमेशा थिंकिंग और डिजायरिंग की एक्टिविटी चलती रहती है। लेकिन स्पेस की जब हम बात करते हैं तो स्पेस में कोई एक्टिविटी नहीं होती, सिर्फ यूनिट्स के अंदर एक्टिविटी होती है। तो ओनली यूनिट्स आर एक्टिव, और in other words when something is active और has activity we call it a unit. तो हम ऐसे भी कह सकते हैं कि किसी भी चीज के अंदर जब भी एक्टिविटी होगी, है ना, या कोई भी चीज एक्टिव होगी तो उसको हम क्या बोलेंगे, उसको यूनिट बोलेंगे। तो there is a empty space between you and the book right now and it does not have any activity. अब देखिए, आप एक किताब पढ़ रहे हैं, बुक पढ़ रहे हैं, लेकिन बुक और आपके बीच में कोई एक्टिविटी नहीं हो रही। एक्टिविटी या तो आपके अंदर हो रही है या उस बुक के अंदर हो रही है, लेकिन दोनों के बीच में जो स्पेस है उसमें कोई एक्टिविटी नहीं हो रही है, है ना। तो इसलिए कहा गया है कि स्पेस इज नो एक्टिविटी। तो अब एनर्जाइज्ड और एनर्जी इन इक्विलिब्रियम की बात कर लेते हैं, है ना। तो यूनिट्स जो होती हैं वो एनर्जाइज्ड होती हैं और स्पेस के अंदर जो एनर्जी होती है वो इक्विलिब्रियम में होती है, कांस्टेंट होती है। तो what we normally considered as energy today is the transfer of energy, है ना। ट्रांसफर ऑफ एनर्जी हम लोग देखते हैं। एनर्जी को ना तो हम क्रिएट कर सकते हैं ना डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, हम एनर्जी की फॉर्म चेंज कर सकते हैं, ठीक है, एनर्जी को ट्रांसफर कर सकते हैं। For example, when we place water in a vessel on the stove, we say the heat energy from the flame was transferred to the water in the vessel. तो जब पानी गर्म करने के लिए हम गैस पे भगोने के अंदर पानी रखा हमने, तो फ्लेम जो निकल रही है उसमें से हीट ट्रांसफर होती है आ, उस यूटेंसिल बर्तन के अंदर, और उसमें रखा पानी हमारा गर्म हो जाता है। And anything that is unit has activity, anything that has activity is energized. तो अब देखिए, आ, कोई भी यूनिट है उसके अंदर क्या होगा, उसके अंदर एक्टिविटी होगी, और जिसके अंदर एक्टिविटी होगी इसका मतलब वो एनर्जाइज्ड है। एनर्जाइज्ड है तभी तो एक्टिविटी हो रही है।
तो all the particle in the water and the metal stove are active, very active and energized. On the other hand, space is not a unit, it has no activity, hence space is not energized, but space is energy in equilibrium और it is constant energy. तो स्पेस कोई यूनिट नहीं है, उसके अंदर किसी तरह की एक्टिविटी नहीं है, इसीलिए वो एनर्जाइज्ड भी नहीं है, लेकिन उसके अंदर जो एनर्जी रहती है वो हमेशा इक्विलिब्रियम में रहती है। और यही जो एनर्जी होती है, आप बहुत ध्यान से सुनिएगा, यही जो एनर्जी होती है ये सभी यूनिट्स के लिए अवेलेबल होती है। इसी एनर्जी को डिफरेंट यूनिट्स इस्तेमाल में लेके आती हैं और एनर्जाइज्ड हो जाती है, उनके अंदर एक्टिविटी होती है। तो all units are space, all units are in space, all units are energized and active being in space. ठीक है, अब इसको भी समझ लेते हैं कि हर एक यूनिट जो है वो अपने रिलेशनशिप को या दूसरी यूनिट को रिकॉग्नाइज करती है, लेकिन जो स्पेस होता है वो कैसा होता है, वो रिफ्लेक्टिंग और ट्रांसपेरेंट होता है। तो in the physical world there is a relationship between all things around us. The air recognizes its relationship with the soil, the soil with the water, the water and soil with the tree etcetera. देखिए, इस पूरे फिजिकल वर्ल्ड में जितनी भी यूनिट्स हैं वो अपने रिलेशनशिप को दूसरे के साथ पहचानती हैं। जैसे एयर अपने रिलेशनशिप को सॉइल के साथ पहचानती है, सॉइल अपने रिलेशनशिप को वाटर के साथ पहचानती है, वाटर सॉइल के साथ अपने रिलेशनशिप को पहचानता है, ट्री जो है पानी के साथ, हवा के साथ, सनलाइट के साथ अपने रिलेशनशिप को पहचानता है। तो there is relationship and we see all around us. This is the meaning of each unit recognizing its relationship and fulfilling it. इसका मतलब ये हुआ कि हर एक जो यूनिट होती है वो दूसरे के साथ अपने रिलेशनशिप को पहचानती है, रिकॉग्नाइज करती है और पहचानने के बाद उसका क्या करती है, निर्वाह करती है, म्यूचुअल फुलफिलमेंट करती है। तो ऐसे ह्यूमन बींग्स क्या करते हैं, as humans we recognize our relationship with the four orders and fulfil it. तो हम लोग भी ह्यूमन बीइंग भी क्या करते हैं, material order के साथ, प्लांट ऑर्डर के साथ, animal order के साथ या दूसरे ह्यूमन बीइंग human order के साथ अपने रिलेशनशिप को पहचानते हैं और उसका निर्वाह करते हैं। ठीक है, अब देखिए स्पेस की बात कर लेते हैं। तो स्पेस जो है यूनिट तो नहीं है, लेकिन स्पेस क्या है, रिफ्लेक्टिंग है। कैसे रिफ्लेक्टिंग है इसको समझ लीजिए। It means every unit is reflected in the other units in space.
हर एक यूनिट जो है अपने आप को स्पेस के थ्रू रिफ्लेक्ट करती है। It is due to this reflection that there is a relationship and all units are related to each other. अब जब हर एक यूनिट स्पेस के थ्रू अपने आप को रिफ्लेक्ट करती है, रिफ्लेक्शन पड़ता है, तो उसी रिफ्लेक्शन को पहचान के हर एक यूनिट अपने रिलेशनशिप को पहचानती है। ठीक है, and all units are related to each other. We as humans also feel और are related to one another and this is the basis for our relationship with the four orders. All the units, all the units are related to each other being in space. ठीक है, अब देखिए स्पेस दूसरा क्या है, ट्रांसपेरेंट है। अब जैसे आप और आपका फ्रेंड खड़े हुए हैं, लेकिन दोनों के बीच में क्या है, गैप है, दोनों के बीच में स्पेस है, है ना। अब स्पेस है, लेकिन वो स्पेस कैसा है भाई, उस स्पेस के बीच में एयर होगी, एयर में डिफरेंट गैसेस होंगी, डस्ट पार्टिकल्स होंगे, तो वो तो एयर अपने आप में एक यूनिट है, डस्ट पार्टिकल्स अपने आप में यूनिट है। अगर उनको भी हटा दिया जाए तो आपके और आपके फ्रेंड के बीच में क्या है, स्पेस है। ठीक है, लेकिन ये स्पेस कैसा है, ये ट्रांसपेरेंट है, इस स्पेस के आर पार हम देख सकते हैं। तो आपके सामने जो आपका फ्रेंड खड़ा है, क्योंकि स्पेस ट्रांसपेरेंट है तो आप अपने फ्रेंड को क्या कर पा रहे हैं, देख पा रहे हैं। लेकिन अगर सोचिए स्पेस ट्रांसपेरेंट नहीं होता, स्पेस ट्रांसपेरेंट नहीं होता तो ये तो ऐसा ही हो जाता कि आपके और आपके फ्रेंड के बीच में कोई कर्टेन है, कोई पर्दा है, कोई दीवार है, है ना। और अगर ऐसा होता तो आप उसको नहीं देख पाते। ठीक है, तो space is transparent, it is reflecting means that in space there is no obstruction. तो स्पेस में किसी तरह का इंटरफेरेंस, किसी तरह का ऑब्स्ट्रक्शन, किसी तरह की रुकावट नहीं है। Hence all units are able to recognize each other in space, are related to each other being in space, since space is transparent. Space transparent है, इसीलिए हर एक यूनिट जो है दूसरी यूनिट के साथ अपने रिलेशनशिप को पहचान पाती है, अपने आप को दूसरी यूनिट से रिलेटेड फील करती है, है ना, और अपना जो उसने रिलेशनशिप पहचाना है उसका म्यूचुअल फुलफिलमेंट करती है। और इसमें लास्ट में है कि जितनी भी यूनिट्स होती हैं वो सेल्फ ऑर्गेनाइज्ड होती है और स्पेस के अंदर जो है सेल्फ ऑर्गेनाइजेशन हमेशा अवेलेबल रहता है। इन दोनों का क्या मतलब है देख लीजिए। तो हर एक यूनिट जो है उसके अंदर अपना एक ऑर्गेनाइजेशन है, है ना। A unit recognize other units and combines to form a bigger organization. Starting from the atom to the big galaxy, this organization goes on as a self organization. अब चाहे एटम को देख लीजिए या बड़ी से बड़ी गैलेक्सी को देख लीजिए, सबके अंदर एक सेल्फ ऑर्गेनाइजेशन, एक व्यवस्था जो है बनी हुई है। आप ह्यूमन बॉडी को देख लीजिए, है ना। ह्यूमन बॉडी की हम बात करें तो हमारे अंदर किडनी है, लंग्स हैं, हार्ट है, वो अपने आप काम कर रहे हैं, उनके अंदर एक व्यवस्था बनी हुई है। किडनी की जो व्यवस्था है कि उसको फिल्टर, फिल्ट्रेशन का काम करना है तो वो अपने आप कर रही है। हार्ट की एक व्यवस्था बनी हुई है कि हार्ट को क्या करना है, ब्लड को पंप करना है तो वो अपने आप करना है, आपको उसको कुछ बताना नहीं पड़ रहा है ना। तो हर एक यूनिट के अंदर ऐसा ही सेल्फ ऑर्गेनाइजेशन जो है वो ऑलरेडी अवेलेबल है, इसीलिए हर एक यूनिट को कहा गया है self organise. At every level we get a self organization. Subatomic particles recognize each other and come together to form atoms. Cell recognize each other and form organization like organs. Atoms से सेल बन रहे हैं, सेल अपने रिकॉग्नाइज कर रहा है दूसरे सेल्स को तो ऑर्गन्स बन रहे हैं, और फिर ऑर्गन रिकॉग्नाइज कर रहे हैं अपने रिलेशनशिप को तो बॉडी बन रही है। Planetary body, solar system, galaxies are still bigger organizations. We are not organizing it, we are not supplying it organization from outside. अब जितनी भी बड़ी-बड़ी गैलेक्सीज हैं, है ना, जो हमारा सोलर सिस्टम है उसमें एक व्यवस्था बनी हुई है, उस व्यवस्था के अंतर्गत वो अपना काम करते जा रहे हैं, ठीक है। तो ये जो व्यवस्था बनी है इसको हम तो सप्लाई नहीं कर रहे, है ना, उनके अंदर ऑलरेडी प्रेजेंट है। तो जैसे मैंने ह्यूमन का आपको एग्जांपल दे दिया, हार्ट है, किडनी है, लंग्स हैं, आईज हैं, ब्रेन्स हैं, हैंड्स हैं, लेग्स हैं, तो सबका कोऑर्डिनेशन बना हुआ है, है ना, सबके अंदर व्यवस्था बनी हुई है। All these are functioning together. सिर्फ हमारा इनपुट क्या होता है, हम सिर्फ जो न्यूट्रिशन है, फूड है, वो प्रोवाइड करते हैं, बाकी बॉडी अपने आप जो है आ, काम करती है। कब तक करेगी? जब तक बीमार ना हो जाए या चोट ना लग जाए, वो तब की बात अलग है, लेकिन नहीं तो बॉडी हमेशा ही एक उसके अंदर ऑर्गेनाइजेशन है, एक व्यवस्था है, अपने आप सारे बॉडी ऑर्गन काम करते हैं। तो at the level of I we are not self organise. तो बॉडी के लेवल पे तो हम ऑर्गेनाइज्ड हैं, ठीक है, बॉडी के, ध्यान से सुनिएगा, बॉडी के लेवल पे हम ऑर्गेनाइज्ड हैं, लेकिन सेल्फ और आई के लेवल पे we are not self organised. But being in space self organisation is available to the self. लेकिन इस पूरे Existence में सेल्फ ऑर्गेनाइजेशन अवेलेबल है, तो हमें अपने सेल्फ को भी उसी डायरेक्शन में लेके जाना है, क्योंकि हमारा सेल्फ जो है सेल्फ ऑर्गेनाइज नहीं है, तो हमें उसको क्या करना है, सेल्फ ऑर्गेनाइज बनाना है। That is why we are in pursuit of happiness which is essentially being in harmony. इसलिए हमारा निरंतर प्रयास ये रहता है कि हम happiness को पालें। happiness को पाने का मतलब है चारों लेवल की हार्मोनी को समझ जाएं। चारों लेवल की हार्मोनी को समझने का मतलब है कि हमारे अंदर, मेरे सेल्फ के अंदर क्या आ जाए, सेल्फ ऑर्गेनाइजेशन आ जाए। तो जब भी हम हार्मोनी में नहीं रहते हैं, कैसे रहते हैं, अनहैप्पी रहते हैं। तो all the units of four orders are self organised, no one is organising them from outside.
This self organization is available to units being in space. अब देखिए जितने भी चारों ऑर्डर हैं वो सेल्फ ऑर्गेनाइज्ड हैं, कहीं बाहर से उनको ऑर्गेनाइज होने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि वो सेल्फ ऑर्गेनाइजेशन स्पेस में अवेलेबल है। तो उस स्पेस में जो सेल्फ ऑर्गेनाइजेशन, जो व्यवस्था अवेलेबल है, उसी के अकॉर्डिंगली हमारे चारों ऑर्डर जो है काम करते हैं। इसीलिए कहा गया है for space self organization is available. ठीक है, तो आज के लेक्चर में हम लोग इतना ही रखते हैं। होप आपको ये लेक्चर पसंद आ रहे होंगे, है ना। तो आप जो है इन लेक्चर्स को जो आपके फ्रेंड्स हैं, आपके जानने वाले हैं, जो इस सब्जेक्ट्स को पढ़ रहे हैं, उनके साथ शेयर करें, आप लोग सब्सक्राइब करें, है ना। और अगर कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट भी करें। ठीक है, थैंक यू।